गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे कंप्यूटर के अंतर्गत उसके दो मेन पार्ट्स हैं, है ना? वो है हमारे हार्डवेयर एंड software. तो पहले बात करते हैं हार्डवेयर की, फिर बात करेंगे software की। कंप्यूटर के विभिन्न भाग जिनसे मिलकर कंप्यूटर बना होता है, कंप्यूटर हार्डवेयर कहलाता है। इसमें इनपुट, आउटपुट, सीपीयू आदि सभी शामिल होते हैं। और सेकंड है हमारा software, ठीक है। तो इन हार्डवेयर को निर्देशन द्वारा नियंत्रित किया जाता है, जो कि कंप्यूटर software कहलाता है, ठीक है। तो हार्डवेयर और software एक बार फिर से देखते हैं हम। कंप्यूटर में विभिन्न भाग जिनसे मिलकर कंप्यूटर बना होता है उसे कहते हैं कंप्यूटर हार्डवेयर, ठीक है। और इन हार्डवेयर को निर्देशन द्वारा नियंत्रित किया जाता है तो वो कहलाता है computer software. Computer hardware is the component that can see and touch. हम इसे देख भी सकते हैं और हम इसे टच भी कर सकते हैं, किसे? हार्डवेयर को। अब इसके अंतर्गत हम देखते हैं क्या कौन कौन से पार्ट आते हैं कंप्यूटर हार्डवेयर के अंतर्गत। एक होता है हमारा इनपुट डिवाइस, एक होता है हमारा आउटपुट डिवाइस, एक है हमारा प्रोसेसिंग डिवाइस और नेक्स्ट है हमारा स्टोरेज डिवाइस। सबसे पहले आता है हमारा इनपुट डिवाइस। तो इनपुट डिवाइस में क्या क्या आता है तो आप देख सकते हो। इनपुट डिवाइस में आता है keyboard, mouse, joystick, scanner, touch pad, light pen, bar code reader and voice input system. ये सब आते हैं हमारे इनपुट डिवाइस के अंतर्गत। नेक्स्ट है हमारे आउटपुट डिवाइस। तो आउटपुट डिवाइस के अंतर्गत आता है हमारा monitor, printer, speaker and plotter. Next है हमारा प्रोसेसिंग डिवाइस। नेक्स्ट है हमारा स्टोरेज डिवाइस, जिसमें स्टोर रहता है, ठीक है। तो जो स्टोरेज डिवाइस आप लोगों के सामने दिख रही है बहुत सी, जैसे ये बनी हुई है सीडी।
अब हम बात करते हैं इंटरनल हार्डवेयर्स के अंतर्गत। ठीक है, तो सबसे पहले टाइप्स ऑफ हार्डवेयर के अंतर्गत आते हैं इंटरनल हार्डवेयर। इंटरनल हार्डवेयर के अंतर्गत आता है CPU, motherboard, RAM and ROM. ठीक है, सबसे पहले हमारा है सीपीयू, जिसका फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। ठीक है, it is a brain of computer, मतलब सीपीयू को का क्या कहा जाता है, ब्रेन ऑफ कंप्यूटर कहा जाता है। नेक्स्ट है most of calculation take place here and two types component of CPU. इसके टू टाइप्स कंपोनेंट्स होते हैं, एक होता है हमारा अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट और एक होता है हमारा कंट्रोल यूनिट। नेक्स्ट है हमारा मदरबोर्ड। जैसे कि आप स्ट्रक्चर में देख रहे हो, ये मदरबोर्ड बना हुआ है। Is the main circuit board of micro computer. Next है हमारा रैम। रैम का फुल फॉर्म होता है random access memory. RAM is a place in a computer where the operating system, application program and data is correct use are kept. तो टेम्पररी मेमोरी, ये जो है एक प्रकार की कौन सी मेमोरी होती है, टेम्पररी मेमोरी होती है और शॉर्ट, शॉर्ट टाइम मेमोरी होती है। इसकी खासियत होती है कि शॉर्ट टर्म मेमोरी है और कैसी है, टेम्पररी मेमोरी है। और दूसरी हमारी रोम, मतलब रीड ओनली मेमोरी। नेक्स्ट हम बात करते हैं इनपुट हार्डवेयर के अंतर्गत। इनपुट हार्डवेयर के अंतर्गत कीबोर्ड, माउस एंड स्कैनर आता है। तो सबसे पहले हमारा है कीबोर्ड। कीबोर्ड यह इनपुट का इम्पोर्टेंट इंस्ट्रूमेंट है जो टाइपराइटर के समान होता है। किसी भी टेक्स्ट, डाटा या निर्देश इसी के द्वारा कंप्यूटर को दिए जाते हैं। यह सीपीयू में मदरबोर्ड को कीबोर्ड से तार द्वारा जुड़ा रहता है। इस पर नंबर, अल्फ़ाबेट्स एंड सिंबल्स लिखे होते हैं, जिन्हें हम कीज़ कहते हैं। इन कीज़ को दबाकर या टाइप करके कंप्यूटर में संकेत या फिर डाटा पहुंचाए जाते हैं। यहाँ कीबोर्ड 83, 84, 101, 102 या 104 कीज़ की होती है। आजकल मार्केट में मल्टीमीडिया कीबोर्ड भी उपलब्ध है, जो विंडोज़ एनवायरनमेंट में डिफरेंट वर्क करने के लिए काम में लाए जाते हैं। इसमें जो कुंजी पाई जाती है उसके नाम देख लेते हैं। जैसे स्ट्रक्चर में कीबोर्ड का स्ट्रक्चर बना हुआ है, इसमें जो कीज़ पाई जाती है, एक होती है हमें न्यूमेरिकल कीज़, एक होती है फंक्शनल कीज़, एक होती है एरो कीज़। इसके अलावा कुछ स्पेशल कीज़ होती है जैसे कि space bar, delete keys, tab keys, shift keys, है ना, न्यूमेरिक कीज़, ये सब कीज़ इसमें पाई जाती हैं। नेक्स्ट है हमारा माउस। ज़्यादातर पीसी ग्राफिकल इन्वायरमेंट में कार्य करते हैं। स्क्रीन पर ग्राफिकल एलिमेंट को नियंत्रित करने के लिए कीबोर्ड तो सक्षम नहीं होता है कि उसको कंट्रोल करना कठिन हो जाता है। इस कारण माउस का उपयोग दिनों दिन बढ़ता जा रहा है। माउस एक पॉइंटिंग इंस्ट्रूमेंट है। यह ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस में बहुत ज़्यादा उपयोग किया जाता है। जैसे विंडोज़ में माउस फाइल को कॉपी, मूविंग, लोकेटिंग का कार्य आसानी से कर सकता है। माउस में एक, दो या तीन बटन हो सकती है, जिससे स्क्रीन पर चाहे गए आइटम्स को क्लिक करके चुना जा सकता है। एक माउस में कुछ अवयव होते हैं, कुछ जैसे कि आप स्ट्रक्चर में देख रहे हो, यहाँ पे माउस का स्ट्रक्चर बना हुआ है, है ना। तो इसमें जैसे मैंने देखा, ये ये एक, ये दो और ये तीन। एक गोल गेंद जो कर्सर की स्थिति को स्क्रीन पर बदलती है, जिसको रोलर बॉल कहते हैं। ये प्रेजेंट है हमारी रोलर बॉल। नेक्स्ट है एक या दो बटन जो स्क्रीन पर चुनने का कार्य करती है, ठीक है, जो बटन दिख रही है। और नेक्स्ट जो है एक तार जो माउस को सीपीयू से जोड़ता है, यहाँ पे वो प्रेजेंट होता है। ठीक है, माउस के प्रकार, एक होता है सीरियल माउस, एक होता है पीएस स्टार माउस और एक होता है बस माउस। नेक्स्ट है स्कैनर। जैसे आपके स्ट्रक्चर में दिख रहा है स्कैनर, यह एक इनपुट उपकरण है। इसके द्वारा किसी लिखित दस्तावेज ग्राफिक्स को कंप्यूटर में इनपुट किया जा सकता है। जिस दस्तावेज या चित्र को स्कैन करना हो उसे स्कैनर की समतल सतह पर रख दिया जाता है तथा स्कैनर पर लगे लेंस व प्रकाश स्रोत द्वारा चित्र को फोटो सेंस करके बाइनरी आंकड़ों में बदलकर कंप्यूटर को मेमोरी में पहुंचा दिया जाता है। इस स्ट्रक्चर को मॉनिटर की स्क्रीन पर देखा जा सकता है। किसी स्कैनर की गुणवत्ता प्रति इकाई क्षेत्र में उपस्थित छिद्रों की संख्या पर निर्भर करती है। इसे रिजोल्यूशन कहते हैं। आजकल प्रचलित स्कैनर की रिजोल्यूशन 600 से 1200 डीपीआई मतलब डॉट पर इंच है।
सामान्यतः दो प्रकार के स्कैनर काम में लिए जाते हैं। एक होता है हमारा flash, sorry flat F L A T flat bed और एक होता है हमारा हैंड हेल्ड स्कैनर। ये हमारा स्कैनर जो आप लोग यहाँ दिख रहा है। नेक्स्ट है हमारा connecting hardware. Connecting device allow hardware device to communicate with other common device. ठीक है, अदर जो कॉमन डिवाइस है उसे कम्युनिकेट करने के लिए दो कनेक्टिंग हार्डवेयर है। एक होता है हमारा मॉडेम और एक होता है हमारा लैन। ये है हमारा मॉडेम। ठीक है, मॉडेम कनेक्ट अ पर्सनल और portable computer dial up network through a regular telephone line. ठीक है, और नेक्स्ट होता है हमारा लैन, जिसे बोलता है local area networks. Card is used to provide wireless internal access to computer user is home और roaming network. Storage hardware. Storage hardware के अंतर्गत थ्री आते हैं। एक है हमारा हार्ड डिस्क, नेक्स्ट है हमारा फ्लॉपी डिस्क और नेक्स्ट हमारा सी डी रोम। तो पहला है हमारा हार्ड डिस्क, जैसे कि आप स्ट्रक्चर में देख रहे हो, ये हमारी फ्लॉपी डिस्क है। ठीक है, ये जो है हमारा magnetic disk on which can storage computer data. ये हार्ड डिस्क है जिसमें कंप्यूटर का जो स्टोरेज डाटा है इसको सेव किया जाता है। नेक्स्ट है हमारा फ्लॉपी डिस्क, नेक्स्ट हमारा सी डी रोम। ये सब जो है हमारे स्टोरेज स्टोरेज हार्डवेयर है, इसका यूज़ स्टोरेज करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं software की। Software means a program which is install on a machine for a specific purpose. ठीक है, जैसे कि हमने अभी देखा था कि हार्डवेयर को निर्देशित हार्डवेयर को निर्देशों द्वारा नियंत्रित किया जाता है, जो क्या कहलाता है हमारा software कहलाता है। हार्डवेयर को चलाएगा कौन, तो उसे कौन चलाता है, software. ठीक है, तो जो software होते हैं, टाइप्स ऑफ software की बात की जाए तो एक है हमारा सिस्टम software, नेक्स्ट है हमारा एप्लीकेशन software और नेक्स्ट है हमारा यूटिलिटी software. आप देख सकते हो software के अंतर्गत विंडोज़, डॉस, ये सब क्या है, software है। एप्लीकेशन ऑफ software, तो सबसे पहले वेब ब्राउजिंग software, नेक्स्ट है वर्ड प्रोसेसिंग software, नेक्स्ट है स्प्रेडशीट software, इसमें M S Excel आता है इसके अंतर्गत। नेक्स्ट है हमारा डाटाबेस software और users to store the retrieval vast amount of data, example है M L M S Access. Next है प्रेजेंटेशन ग्राफिक्स software. तो ये सब क्या है, हमारे software है। इस प्रकार हार्डवेयर में software होता है, क्योंकि हार्डवेयर है, है ना, तो उस, उस पर उसे कोई निर्देशित करेगा तो उसे निर्देशित करने का काम कौन करता है, हमारा software करता है। जैसे आप देख सकते हो स्ट्रक्चर में ये हार्डवेयर, तो हार्डवेयर को कौन कंट्रोल कर रहा है, हमारा software.